हेलो दोस्तों, Rofiqul designs and tech में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं Unboxing करने वाला हूँ एक gorilla tripod का, जो कि मैंने ऑफलाइन मार्केट से ख़रीदा है। असल में इसको Unboxing तो नहीं कह सकते क्योंकि इसके साथ मुझे पैकेट वगैरह मिला नहीं, क्योंकि मैंने ऑफलाइन मार्केट से ख़रीदा बाहर से, तो और मैंने वन फोर्टी रुपीज़ से लिया है, तो इसके साथ बॉक्स मिलने का कोई चांस भी नहीं है। तो इसको रिव्यू बोल सकते हैं क्योंकि मैं रिव्यू भी करने वाला हूँ। तो मैं असल में गया था मेरा बाइक का पॉल्यूशन सर्टिफिकेट बनवाने, तो जाते वक्त मुझे रोड के साइड में एक दुकान में मुझे ये gorilla tripod दिख गया। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये है वो gorilla tripod. तो मैंने उन लोगों से प्राइस पूछा तो वो लोग साढ़े तीन सौ रुपये बोला उन लोगों ने। तो मैंने बार्गेनिंग वगैरह किया, तो बार्गेनिंग करके वन फोर्टी रुपीज़ में मैंने ये gorilla tripod ले लिया, जो कि बहुत अच्छी बात है क्योंकि ऐसा gorilla tripod one forty rupees में मिलने का मतलब, वो ऑफलाइन में मिलने का मतलब है, बहुत अच्छी बात है क्योंकि वन फोर्टी रुपीज़ में ये चीज़ मिलने का बहुत कम चांस होता है। शायद उस दुकानदार ने अभी अभी दुकान खोला था तो पहला कस्टमर को भगाना नहीं चाहता था, इसलिए कम प्राइस में दे दिया। जो भी हो, मुझे तो मिल गया, मेरा प्रॉफिट हो गया, अच्छी बात है क्योंकि ये gorilla tripod मेरा बहुत काम में आता है। और gorilla tripod इसीलिए इसको बोलते हैं क्योंकि ऐसे चारों तरफ इसको गोरिल्ला के हाथ पैरों के तरह बैन कर सकते हैं, इसलिए इसका नाम है gorilla tripod. तो इसको अभी के लिए साइड में रख देते हैं। तो वीडियो को चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। और आखिर में अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा gorilla tripod है, और ये मैंने करीब एक सौ तीस एक सौ चालीस ऐसे प्राइस में लिया है। तो आप लोग देख सकते हैं ये इसका क्वालिटी तो आप वो ऑनलाइन वाला चार पाँच हज़ार वाला या फिर तीन चार हज़ार वाला तो कह नहीं सकते, क्योंकि एक डेढ़ सौ में उतना अच्छा क्वालिटी तो मिलेगा नहीं। लेकिन जो भी है सही है, मुझे तो सही लगा। ये देख सकते हैं आप लोग, इसको आप ऐसे घुमा के खोल सकते हैं और फिर यहाँ पे आप कैमरा माउंट कर सकते हैं। और ये इतना तो स्ट्रॉन्ग है कि यहाँ पे एक कैमरा और एक जूम लेंस आसानी से लग जाएगा और ये उसका वेट ले लेगा, तो उसके लिए भी ठीक है। और फिर यहाँ पे ये बटन दिया गया है, देख सकते हैं, इस बटन को प्रेस करके इसको भी खोल सकते हैं। रुकिए मैं दिखाता हूँ, ये खुल गया। तो कभी कैमरा वगैरह यहाँ पे लगे रहने से कैमरा लगाना मुश्किल होता है या फिर मोबाइल वगैरह लगाना मुश्किल होता है, तो इसको बाहर निकाल के फिर यहाँ पे कैमरा या फिर मोबाइल माउंट करके फिर यहाँ पे ऐसे लगा सकते हैं।
तो ये देख सकते हैं लग गया। और ये ये घुमा भी सकते हैं आप लोग शायद, रुकिए देखता हूँ, नहीं घुमा तो नहीं सकते, हाँ बैन कर सकते हैं, घुमा भी सकते हैं। थोड़ा सा टाइट है जो कि अच्छा है, नहीं तो कैमरा वगैरह ज़्यादा वेट वाली चीज़ रखने से खुद ब खुद घूम जाएगा। चारों तरफ घुमा सकते हैं, हर तरफ बैन कर सकते हैं इसको, ये देख सकते हैं, ऐसे रख सकते हैं, कहीं भी भी कहीं भी अनइवन सरफेस पे भी रख सकते हैं, कहीं भी भी कैसे भी करके ऐसे करके रख सकते हैं। थोड़ा टेढ़ा करना है ऐसे करके रख सकते हैं। मतलब ये एक मल्टीपर्पज़ tripod है, जो gorilla tripod है, मल्टीपर्पज़ है। तो देख सकते हैं आप लोग, आप लोग कैसे भी रख सकते हैं, कैसे भी करके। तो ये बात मुझे बहुत अच्छा लगा। अगर बाहर में आउटडोर में आप लोग ब्लॉगिंग वगैरह करते हैं तो ये बहुत काम में आता है। वहाँ पे जब आप अनइवन सरफेस पे रखते हैं, शूट करते हैं खुद का, तो दूर पे ऐसे रख के शूट करना पड़ता है, तो वहाँ पे रख सकते हैं। और अगर समझ लीजिए पत्थर वगैरह है, अभी तो मैं बाहर जाके दिखाऊंगा नहीं, फिर भी अगर समझिए कहीं पे पत्थर वगैरह है तो ऐसे तेरा मेरा करके रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। और जब आप ब्लॉगिंग वगैरह कर रहे होते हैं बाइक में, तो उसमें ये कैसे काम आता है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ऐसे सीधा करने के बाद आप लोग यहाँ पे यहाँ पे मोबाइल लग, मोबाइल फ़ोन लगा के बाइक में अगर ऐसे पकड़ के रखेंगे तो ज़्यादा हिलता डुलता नहीं है, तो ब्लॉगिंग के लिए अच्छा है। अगर जो बाइक में पिलियन राइडर बैठते हैं तो उनके हाथों में अगर पकड़ के रखेंगे तो बहुत बढ़िया ब्लॉगिंग का किट हो जाएगा। ये हिलता डुलता एकदम नहीं है, बहुत अच्छा पकड़ है इसका, बहुत स्ट्रॉन्ग पकड़ है। तो उसके लिए मैं इसको ज़रूर प्रीफर करूँगा अगर ब्लॉगर है कोई। और बिगिनर लोगों के लिए ये बहुत सही होगा क्योंकि इसके प्राइस भी बहुत अच्छा है। और बिगिनिंग में कोई भी चीज़ की बिगिनिंग में मैं कीमती चीज़ प्रेफर नहीं करता किसी को भी, क्योंकि मैं खुद भी कीमती चीज़ यूज़ नहीं करता। तो आप किसी भी चीज़ के लिए बिगिनिंग कर रहे हैं, ब्लॉगिंग के लिए या फिर यूट्यूब के लिए, यूट्यूब चैनल के लिए, कुछ भी चीज़ के लिए अगर बिगिनिंग कर रहे हैं तो पहले आप ये कम प्राइस वाले चीज़ों से शुरुआत कीजिए। उसके बाद जब आपका कमाई वगैरह हो जाए तो उसके बाद आप अच्छी वाली लीजिए, थोड़ा अच्छा पैसा वाला, क्योंकि पहले टाइम में रिस्क लेना नहीं चाहिए। अगर आपका यूट्यूब चैनल हो या फिर आपका ब्लॉगिंग साइट हो, वो ग्रो होगा कि नहीं, तो अगर ग्रो होता है तो अच्छी बात है, उसके बाद आप लोग ज़रूर ले सकते हैं अच्छी वाली।
थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्चा करके। तो आप लोग देख सकते हैं। तो ऐसे ब्लॉगिंग करने के लिए मस्त है एकदम। कभी कभी मेरा ही ये स्टूडियो में काम में आता है घर पे, तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ मैं क्या काम करता हूँ। दोस्तों ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लगा दिया है मेरा फ़ोन। तो जब मैं थंबनेल वगैरह बनाता हूँ यूट्यूब के वीडियोस के लिए तो उस टाइम में मेरा बहुत काम में आता है ये gorilla tripod, क्योंकि थंबनेल बनाने के लिए जो फ़ोटो खींचना पड़ता है वो फ़ोटो खींचने के लिए भी मेरे पास कोई नहीं है, तो मुझे खुद ही खींचना पड़ता है। तो मैं ऐसे ये मैं ऐसे ये अपने चेयर में लगा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं आप लोगों को पास में जाके अच्छे से दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं चेयर में मैंने लगा दिया है, तो देख लीजिए। तो ऐसे लगाने के बाद फिर मैं फ़ोटो खींच लेता हूँ खुद का। तो थंबनेल का फ़ोटो ऐसे ही आता है मेरा। हाँ, इस फ़ोन के जगह पे मैं अपना iphone रख देता हूँ फ़ोटो खींचने के लिए। अभी मैं तो सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन के लिए आप लोगों को ये मेरा Redmi Note five Pro लगा के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये खींचने के लिए रबर का ये दिया गया है और इसका क्वालिटी भी अच्छा है जो ये मोबाइल होल्डर है। प्राइस के हिसाब से तो मैं बहुत अच्छा बोलूँगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है इसका क्वालिटी। ऊपर का रबर ज़्यादा ज़ोर से खींचने से टूट भी सकता है, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं। एक सौ चालीस रुपया ही लिया है, जितना दिन जाएगा अगर एक दो महीना भी यूज़ कर लेता हो तो इसका पैसा वसूल हो जाएगा। और मेरा तो बहुत सारा वीडियो में मैंने फ़ोटो खींच लिया इसके इसके द्वारा, इसके हेल्प से मैंने बहुत सारा थंबनेल्स का वीडियो बना लिया है। तो मेरे लिए ये बहुत काम की चीज़ है। और कभी कभी मेरा फेस का वीडियो बनाने के लिए भी काम में आता है। मैं अपना टेबल में रख के इसको फेस का वीडियो बना लेता हूँ। तो दोस्तों कभी कभी मैं ऐसे अपने टेबल पे ऐसे रख के इससे वीडियो बना सकता हूँ खुद का। देख सकते हैं आप लोग, मेरा फेस का वीडियो बनाना पड़ता है। और कुछ दिन पहले मैं एक शॉर्ट्स बनाया था जिसमें मैंने ये iphone की नाइट फोटोग्राफी के बारे में बोला है, आप लोग ऊपर देख सकते हैं आई बटन में जाके। तो उस नाइट फोटोग्राफी के लिए भी tripod की ज़रूरत पड़ती है, मतलब तीस सेकेंड तक जो उसका फ़ोटो प्रोसेसिंग का टाइम आना पड़ता है उसके लिए tripod की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हाथ में रखने से फ़ोन हिलता रहता है। तो फ़ोन अगर हिलता रहेगा तो वहाँ पे थर्टी सेकेंड्स नहीं आता है, तो थर्टी सेकेंड्स का प्रोसेसिंग टाइम आने के लिए आपको tripod में रखना पड़ता है। तो इसमें रख के मैं फ़ोटोज़ वगैरह भी क्लिक करता हूँ, अच्छा आता है नाइट फ़ोटोज़, तो उस काम में भी आता है, बहुत सारा काम में आता है। बाकी आप लोग खुद भी एक्सप्लोर कर सकते हो, अगर आप लोग ऐसा कोई चीज़ खरीदते हैं तो खुद एक्सप्लोर कर सकते हो जब आपके पास ये होगा, बहुत सारा काम इससे आप लोग कर सकते हैं।
और यहाँ पे नीचे ये वाइट कलर का जो दिख रहा है ये रबर है, तो ये स्लिप होने नहीं देता है इस मोबाइल होल्डर को। मोबाइल होल्डर अच्छे से ग्रिप हो जाता है यहाँ पे इस रबर के वजह से, जो कि अच्छी बात है। मतलब एक डेढ़ सौ की प्राइस की चीज़ में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दिया गया है। और यहाँ पे भी ये पैडिंग दिया गया है जो कुछ थर्मोकोल जैसा है, जो भी हो। यहाँ पे ये ब्लैक कलर का आप लोग देख सकते हैं, ये थर्मोकोल का पैडिंग दिया गया है। मतलब इतने चीप प्राइस के चीज़ में भी जितना हो सके अच्छी चीज़ देने की कोशिश की गई है। और ये जो आप लोग वाइट कलर का देख रहे हैं रिंग, ये भी रबर है और इसके वजह से इसका ग्रिप ज़्यादा अच्छा होता है। और बाकी ये अंदर वाला प्लास्टिक है, ब्लैक कलर का पार्ट जो है वो प्लास्टिक है और ये रबर है, जो कि अच्छी बात है। और यहाँ पे नीचे भी रबर दिया गया है अच्छा ग्रिप के लिए, पूरा का पूरा रबर है जो कि अच्छे ग्रिप के लिए काम में आएगा, कहीं पे स्लिप नहीं करेगा। अगर आपका कैमरा या फिर मोबाइल फ़ोन लेके आप आउटडोर में व्लॉगिंग वगैरह करते हैं, कहीं पे रखते हैं, तो ये स्लिप वगैरह नहीं करेगा। और इसको आप कहीं पे भी लटका सकते हैं। मैंने अपने चेयर पे लगा के आप लोगों को दिखा दिया और दूसरे जगह पे भी आप लोग लगा सकते हैं, मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हैं इसको मैंने अपने खिड़की में लगा दिया है, जो कि बहुत अच्छे से यहाँ पे बैठ गया है। मतलब किसी भी सरफेस पे आप लोग इसको लगा सकते हैं, कहीं पे भी ब्लॉगिंग वगैरह करने के लिए या फिर फ़ोटोशूट करने के लिए, वीडियोस बनाने के लिए कहीं पे भी रख सकते हैं, जो गिरेगा नहीं, बहुत अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। देख सकते हैं आप लोग मैंने कैसे बैंड करके लगा लगा दिया है। और अभी आप लोग देख सकते हैं मैंने फिर से इसको टेबल में रख दिया, देख सकते हैं ऐसे रख दिया है मैंने। तो ये बहुत काम की चीज़ है, मुझे तो बहुत काम की लगा, बाकी आप लोगों के ऊपर है आपको कैसा लगता है। तो कोई भी यूट्यूबर हो, कोई भी ब्लॉगर हो, ऐसा एक tripod तो उनके पास होना ही चाहिए। और जो iphone वाले लोग नाइट फोटोग्राफी करते हैं तो उनके पास भी ऐसा एक tripod होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने ये पूरी वीडियो देख लिया है तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि आप लोग कैसे और कहाँ इस gorilla tripod को यूज़ कर सकते हैं। तो ये gorilla tripod आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, मैं इस ऑफलाइन मार्केट का लिंक तो नहीं दे सकता आप लोगों को, लेकिन अमेज़ोन पे जो सबसे अच्छा वाला gorilla tripod कम प्राइस में होता है, मतलब अच्छा रिव्यू वाला gorilla tripod है, उन लोगों का लिंक मैं कुछ दो तीन लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा अगर आप लोगों को gorilla tripod ख़रीदना है। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय।